गुद मॉर्निंग दोस्तों मेरे यूट्यूब चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है और आज हम बात करेंगे वेस्टी आवला के बारे में तचले सुरू करते हैं आईरुविद में आवला को स्वरुपर्तम गुणकारी औसदी माना गया है जो लगबख सो से जदा बीमारियों को ठिक करने की समता रखता है जिसका उपयोग लाखों वर्सों से अनेक बीमारियों से लड़ने के लिए किया जा रहा है आवला में विटामिन C का सबसे सम्रत प्राकतिक श्रोथ और साथ ही इसमें कैल्सियम फोस्पोरस के साथ पोटिशियम आईरेन विटामिन A, विटामिन B, विटामिन E, कॉमलेक, फॉलेट, सोडियम, फाइबर, जिंग की मातरा पाई जाती है आवला को अंग्रेजी में इंडियन गोट्स बेरी के नाम से संस्क्रत में अमरत्फल वपंचरस्था के नाम से जाना चाता है पहले समय में आवला में हमें बड़ी आसानी से प्राप्त हो जाता था और आज हम समय में मानों आवला पेड जिसे दुल्ले भी हो गए है इनी ही बातों का ज्यान दखते हुए वेस्टिज कंपनी ने आवला कैपसुल की फर्म में नया है जिसका सेवन करने से हम कई बीमारियों से लाप पास सकते हैं जिनने जानने के लिए आगे बड़े कैपसुल मौनिंग कैपसुल इविनिंग अगर आप बताए डॉक्टर कैंनसा रूप योग करें कैपसुल दोस्तों इस लेक के मादियम से हम जानना चाहते हैं वेस्टिज वेस्टीच आवला डाइबिटिस में फायते बन्द डाइबिटिस के मरीचों के लिए कैपसुल बहुत काम की थीजिए डाइबिटिस से फीडित विक्ति हर पर्ति दिन इसका सेवन करें तो बिमारी से रात मिलें की दरस आवला में क्रोमियम तर्टों पाये जाता हैं आवला इंसुलिन हार्मोंस को प्रिदर्ट करता है और खून की जुगर मत्रा को नियंद्रिस करता है बालों के लिए फायदे बंदे वेस्टीच आवला चेरे की चमक बरकरा रखने और बालों को स्वस्थ रखने के लिए बहुत ही जरूरी है आप इस क्रेम का इस्तिमाल करे वेस्टीच आवला कैप्सुल का भी सेवन कर सकते हैं वेस्टीच आवला हमारी तोच्छा और बालों के लिए बहुत ही फायदे मन होता है आवले की रस्म एंटी ऑक्सिदंट प्रचूर मत्रा में पाया जाते हैं जो बढ़ती उम्र का असर आपके चेरे पर नहीं पढ़न कारगर हैं वेस्टीच आवला का नियामित सेवन करने से कई प्रकार की सारी दिक विम्मारियों कर सोचा रोगों से होता हैं वेस्टीच आवला कैप्सुल दिन में दो बार खाना खाने के बाद ले सकते हैं और अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है तो कमेंट, लाइक, शेर और सब्सक्राइब करें और मेरा वीडियो आगे से आगे फॉरवर्ड करें थैंक्यों